एलो फ्रेंड्स आज हम लोग बात करने वाले हैं एक special features के बारे में जो की हमें smartphone खड़िते हैं इस features के बारे में जरूर ध्यान में रहना चाहिए क्योंकि यह features friends बहुत ही usual है जो की है Wi-Fi bridge आगे इस वीडियो में हम लोग Wi-Fi bridge क्या है इसके बारे में हम लोग जानेंगे तो च से लिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले आइम निशांत और वाचिंग निश्ट्टेग वाइफाइब रीज है क्या पहले यह हम लोग जान लेते हैं फ्रेंड्स वाइफाइब रीज जो हमारे निव जेनरेशन के कुछ-कुछ प्रेंचि फॉन में हमें smartphone में यह हमें feature देखने को मिलता है जो कि बहुत ही उपयोगी है जो हम लोग को जैनरल जैनरल जो डाटा रिलेटेट कुछ भी वर्क करते हैं उसमें बहुती यह काम का फीचरज है अगर आपके स्मार्टफण में यह फीचरज है तो आपके फोन में वाईफाई के धरो को जो डेटा मुँश को किसी अधर मोबाइल के साथ आप शेयर करепाते हैं इस पीचरज के थ्रोगश अगर आप आप निए स्मार्टफोन खरीदने वाले हो तो ये फिचर्स जो फोन आप खरीदना चाहते उसमें ये फिचर्स है क्या नहीं वो जरूर आप देख लेना जिन स्मार्टफोनों में Wifi Bridge का फिचर्स नहीं रहता है तो उसमें फ्रेंडस आप नोटिस करेंगे कि जब आपका Wifi On रहता है तो आप Wifi Hot 그럼 को एक साथ आण नहीं कर पाते हूं क्योंकि जिस स्मार्टफोन में ये फिचर्स रहता है उसी स्मार्टफोन में दोयूछ साथ यूज होता है सपोज्ज अगर इसाफ नहीं होता है इसमें आप वाई-파-ई आन करके रखे़ों उसी वक्त अगर आप वाई-फाइ होट-सपोड को अन करते हों तो वाई-फाइ जो है वह ऑटमेटिक डिसेबल हो जाता है सो इस स्मार्टफोन में Wi-Fi Bridge का सपोर्ट है वो फोन पे आप एक ही समय पे एक ही साथ आप दोनों को आन कर सकते Wi-Fi and Wi-Fi hotspot यह फीचर बहुत ही यूजफूल है जैसे में भी फ्रेंट्स अपने फोन में मेरे पास जो स्मार्टफोन है उसमें यह फीचर से तो मैं क्या होता है फ्रेंट्स सपोर्ज मेरा जैसे ऑफिस में Wi-Fi है तो जैसे यह Wi-Fi जो जो नेट्रोक में यूज होता है वो प्रोटेक्टेट है क्योंकि मेरे फोन में यह फीचर से जिसके कारण जो Wi-Fi के थ्रो जो मैं डेटा ले रहा हूं उसको मैं अपने फ्रेंट्स के साथ या किसी अदर्स के किसी अन्ने परसंस के साथ मैं उसको शेयर कर पाता हूं आज के लिए बस इतना ही थैंक्स फोर वाचिंग निश्ट्रक फोर मोर वीडियोज प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब दा चैनल